हाय फ्रेंड्स, मैं Ritu Nagpal. देखिए एक और जो है easiest way of double border लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए कि डबल बॉर्डर का ईजीएस्ट, सबसे ईजीएस्ट वे किस तरीके से आप कर सकते हैं। ये देखेंगे आप इस तरीके से यहाँ पे ये डबल बॉर्डर बना हुआ है, देखेंगे जिस तरीके से आप देखते होंगे बाज़ार में मिलता है वैसे देखेंगे। तो चलिए इसे किस तरीके से करना है, इसकी दो तीन चीज़ें मैं आपको पहले बता दूं। एक तो हमें जब नीचे का जो हमें फंदे डालने हैं वो दूसरे कलर से डालने हैं, और दूसरी बात यह है कि अगर हमें 90 फंदे चाहिए तो हमें 46 फंदे डालने हैं। तो किस तरीके से डालने हैं, नॉर्मल फंदे हैं वो मैं आपको इसमें बताने जा रही हूँ। अब देखिए डबल बॉर्डर बहुत इजी वे में डबल बॉर्डर किस तरीके से बनाया जाता है वो मैं आपको इसमें जो है बताने जा रही हूँ। अब आपने जो है आप ये देखेंगे जो भी आप वूल लेंगे उसकी दूसरी वूल लीजिएगा बेसिकली, ये देखेंगे आप। अब जिस भी वूल से आपको बनाना हो उसका कोई भी दूसरा वूल, कोई भी एक्स्ट्रा छोटा सा वूल लीजिएगा, डबल बॉर्डर करने के लिए दूसरा रंग का यूज़ होगा। अब करना कैसे है, इससे आपने ऐसे नॉर्मल जैसे फंदे आप डालते हैं इस तरीके से, ये डाला आपने पहला फंदा, फिर आपने इस तरीके से जो नॉर्मल फंदे डालते हैं वो आपने डालने हैं ऐसे, ये किसी भी दूसरे कलर से। तो देखिएगा जितने भी फंदे आपने डालने होंगे आप इस तरीके से डालेंगे। ये देखिए ये डाल लिए जितने भी फंदे डालने होंगे। अब आपने करना क्या है, इसमें मैं दो फंदे और डाल देती हूँ, ये देखेंगे। अब करना क्या है, उल्टी तरफ है इस समय, ये देखेंगे आप। अब आपने जो कलर यूज़ करना है, यानी कि जिस कलर का स्वेटर बनाना है, जैसे मैंने वाइट का बनाना होगा तो मैं वाइट लूँगी, यहाँ से शुरू करना है इस तरीके से। ये लिया आपने, देखेंगे दूसरे कलर से ऐसे बनाना शुरू कर दिया, ये देखेंगे आप, ये है। अब मैं इससे बनाऊंगी दो इस तरीके से, ये पूरी लाइन आपने इससे उल्टी बनानी है इस तरीके से, ऐसे। अब ये तो आपकी देखेंगे आप एक लाइन हो गई उल्टी हो गई। अब इसके बाद हमें एक लाइन सीधी, एक लाइन उल्टी, एक लाइन सीधी, एक लाइन उल्टी, चार लाइनें करनी है। ये ऐसे इस तरीके से, ये लाइन सीधी, अब ये लाइन उल्टी ऐसे, फिर अगेन पलट के ये लाइन सीधी और एक लाइन उल्टी, यानी कि पाँच लाइनें टोटल में करनी है। अब देखिए इस तरीके से आपने ये ऐसे पाँच लाइनें कर ली, देख रहे हैं आप, पाँच लाइनें कर ली। अब देखिए किस तरीके से करना है। पहला फंदा उतारेंगे, अब बैक साइड पे आ जाइए ऐसे इस पे। अब जो आपको ये पहला फंदा यहाँ पे वाइट दिख रहा है, देख रहे हैं आप, ये दिख रहा है, ये इसे आपने ऐसे लेना है इस तरीके से, ये, और इस पे ले लेना है। धागा अपनी तरफ करके इसे आपने उल्टा बनाना है। फिर धागा आगे एक सीधा, अगेन बैक से जाएंगे ऐसे करके, और ये जो देखेंगे आप, ये डैशेस आपको दिख रहे हैं, ये देखिए, ये इन्हीं डैशेस को लेना है आपने। ये ये लिया आपने, ये वाइट इस पे ले लिया, धागे को आपने अपनी तरफ किया और इसे उल्टा बनाया, यानी कि जो नीचे से उठाएंगे डैश में से उसे आपने उल्टा बनाना है। धागा आगे, इसे सीधा बनाया। फिर पीछे से देखा आपने ऐसे, देखिए बहुत आसान है, इसी वाले उससे सलाई से आप ऐसे उठा सकते हैं। धागे को आगे करके इसे उल्टा बनाएंगे, फिर ये वाला फंदा सीधा। अब फिर से बैक किया आपने, ये देखेंगे बहुत आसान है, बहुत ही इजी है। ये लिया, इसे उल्टा, फिर इसे सीधा, फिर बैक गए, ये लिया, ये देखेंगे, इसे उल्टा, इसे सीधा, फिर बैक ले, इसे उल्टा, इसे सीधा। सारे फंदे आपने इसी तरीके से करने हैं। ये डैशेस आपने बेसिकली ऐसे उठाने हैं। डैश उठाया, ये किया, उल्टा बनाया, इसे सीधा बनाया, देखेंगे ये डैश उठाया, इसे उल्टा बनाया, फिर इसे सीधा। ऐसे ही सारे फंदे आप उठाते हुए जाएंगे। ये देखिए लास्ट में आपको इस तरीके से एक फंदा ऐसे दिखेगा, इसे आपने उल्टा बनाना है और फिर ये आपका यहाँ वाला लास्ट फंदा एक सीधा बन जाएगा। ये देख रहे हैं आप, इस तरीके से आपका डबल border तैयार हो गया। अब आपने क्या करना है कि इसे जस्ट एक सीधा एक उल्टा, ये आपकी मर्जी है आप किस तरीके से इसे बनाएंगे। ये देखेंगे, ये ऐसे पहला उल्टा आया, फिर सीधा, फिर उल्टा, फिर सीधा, फिर उल्टा। अब आप इसे सीधा उल्टा भी बना सकते हैं, सीधा सीधा भी बना सकते हैं, वो आपकी मर्जी है कि आपको कैसा border इसमें जो है बनाना है। बट ये आपका डबल border बन गया। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि इसके जो ये ग्रीन कलर का धागा है इसे आप कैसे निकालेंगे।
तो अब ये देखिए इस तरीके से आपका ये जो है डबल बॉर्डर ऐसे बन गया है। देख रहे हैं आप, बहुत ही खूबसूरत सा डबल बॉर्डर बनता है, बहुत इजी वे में बेसिकली बनता है ये। अब देखिए जो पीछे से इसके आप ये देख रहे हैं, ये ग्रीन दिख रहा है आपको, ये आपने निकालना है। सिलाई लीजिएगा इस तरीके से देखेंगे आप, ये देखिए बहुत ही आसानी से ये ऐसे सारे निकल जाते हैं। ये देखिए, ये देखिए, तो देखिए इस तरीके से आपका जो है ये डबल बॉर्डर ऐसे तैयार हो गया। देख रहे हैं आप, मैंने एक्चुअल में एक डबल बॉर्डर बना के रखा हुआ है, वो मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए ये डबल बॉर्डर है, ये आपका इस तरीके से तैयार होगा। इलास्टिसिटी देखिए इसमें, और बहुत ही बढ़िया तरीके से जो है ये बन जाता है। तो चलिए फिर बनाइए और शेयर ज़रूर कीजिएगा सबके साथ। Thank you.